हेलो एवरीवन, मैं गजानन आज आपके अपने यूट्यूब चैनल Gajraj tech में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज है नया साल 1 जनवरी 2021। 2020 को दोस्तों वैसे याद नहीं करना चाहिए, लेकिन उसके बारे में थोड़ा सा बहुत ख़राब रहा। वैसे कोरोना आ गया, लॉकडाउन चलते रहा, लोगों को नौकरियां नहीं मिली, लोगों को जो रो-, रोज़गार मिला था वो भी छीन गया, अर्निंग का कोई सोर्स नहीं मिला, बहुतों को परेशानी हुई, बहुतों को दिक्कत का सामना करना पड़ा। लेकिन कुछ लोगों ने जिनको, अ, ऑनलाइन अर्निंग के बारे में पता चला, उन लोगों ने दोस्तों काफ़ी अर्निंग की है और उनका काफ़ी बढ़िया रहा 2020। तो ऐसे हम एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताएंगे दोस्तों, share market. इसमें आप आसानी से घर बैठे 2000 से 5000 डेली कमा सकते हैं दोस्तों, वो भी सिंपल तरीके से। मैं आपको बताऊंगा कि इसका अकाउंट कैसे ओपन किया जाता है, आ, उसको कैसे चलाया जाता है, इसके बारे में सब मैं आपको basic knowledge दूंगा दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप। आप बस देखते रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो को अंत तक देखिए। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि जो भी मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए आपके पास चाहिए दोस्तों एक डीमैट अकाउंट, एक ट्रेडिंग अकाउंट। वैसे दोस्तों ये डीमैट अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट अलग-अलग खोलने की ज़रूरत नहीं है, दोनों इकट्ठा ही एक साथ ही खुलता है। तो इसको खोलने के लिए चाहिए दोस्तों आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, नेट बैंकिंग होगा तो और ही बेटर होगा। और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखा है, आप चाहे तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप ओपन करने के बाद उसको यूज़र आईडी पासवर्ड आपको दिया जाएगा, उसमें यूज़र आईडी पासवर्ड फिल कीजिए। कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा दोस्तों। इसमें अभी मैं आपको बताऊंगा, ये देखिए इसमें आता है वॉच लिस्ट। वॉच लिस्ट के अंदर ये सारे शेयर्स होते हैं, वो दिखा देते हैं। उसके बाद ये ऑर्डर्स है नेक्स्ट, जो भी हम ऑर्डर लगाते हैं आज, ये 24 आवर्स के लिए होता है दोस्तों। जो भी 24 आवर्स के अंदर हम ऑर्डर प्लेस करेंगे इसमें ऑर्डर्स में शो करेगा। ये होता है पोर्टफोलियो, जो भी हम आज इसको ट्रेडिंग करेंगे इसमें शो करता है दोस्तों। <coughs> नेक्स्ट है फंड। ये फंड में दोस्तों हमारे पास कितना फंड ऐड है, अवेलेबल है, यहाँ पे शो करता है दोस्तों। अगर हमको फंड ऐड करना होगा तो यहाँ विड्रॉ, ऐड फंड के ऊपर क्लिक करना पड़ता है। यहाँ से हम जितना भी फंड यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं यहाँ से ऐड हो जाता है। नेट बैंकिंग का ऑप्शन है इसमें, यूपीआई का ऑप्शन है, यहाँ से हम फंड ऐड कर सकते हैं। अगर हमें विड्रॉल करना होगा तो यहाँ से हम जितना भी हमारा अर्निंग वगैरह है, कुछ इमरजेंसी के लिए हमको आ, कैश की ज़रूरत है तो हम यहाँ से उसको विड्रॉल भी कर सकते हैं दोस्तों।
अभी मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप ये जो शेयर्स होते हैं दोस्तों, ये हम यहाँ से कैसे ऐड कर सकते हैं। ये देखिए राइट साइड में ऊपर की तरफ ये प्लस का निशान है, इसके ऊपर हम कोई भी एक्स वाई जेड शेयर को यहाँ पे ये टाइप कर देंगे। मैं यहाँ पे जैसे करके आपको दिखाऊंगा टाटा मोटर्स, ये देखिए ये आ गया टाटा मोटर्स का ऑप्शन और ये टाटा स्टील है दोस्तों। सपोज अभी ये टाटा मोटर्स मैंने पहले से ऐड कर रखा है, अब मैं टाटा स्टील करके दिखाऊंगा। <coughs> यहाँ ऐड के ऊपर क्लिक करना है दोस्तों, ये ऐड हो जाएगा। ये देखिए बैक आएंगे हम, ये देखिए टाटा स्टील हमारे लिस्ट में ऐड हो गया है। ये देखिए अब इसमें करना क्या है अपने, बहुत ही सिंपल चीज़ है दोस्तों। अगर आप लोगों को share market के बारे में जानकारी नहीं है तो आप काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल आते हैं, बिजनेस चैनल आते हैं, उसमें आप देख सकते हैं। सपोज़ कीजिए जी बिजनेस है, जी बिजनेस आवाज़ है, ऐसे जो चैनल्स है दोस्तों उसको आप देख सकते हैं। उसके बाद काफ़ी न्यूज़पेपर आते हैं business related, stock market related, आप उनको भी पढ़ सकते हैं। न्यूज़पेपर पढ़ के आपको जानकारी हासिल होगा कि कौन से कंपनी को कौन सा प्रोजेक्ट मिला है, कोई ऑफ़र मिला है। तो उस हिसाब से दोस्तों सपोज़ कीजिए टाटा स्टील को कोई बढ़िया ऑफ़र मिला है, कहीं से कोई ऑर्डर मिला है, तो उस दिन टाटा स्टील के जो रेट्स है दोस्तों ऊपर चले जाते हैं। और किसी कंपनी में कोई घाटा हो गया, कुछ हो गया, तो उसको भी आपको खबर रखना है, उस दिन कंपनी के जो रेट्स है वो नीचे चले जाते हैं। तो आप बोलेंगे कि हमको अगर जानकारी नहीं है, ज़्यादा जानकारी इसके अंदर नहीं है, तो आप शुरू शुरू में दोस्तों ज़्यादा कुछ मत कीजिए। बस सपोज़ कीजिए ये भेल है, आ, भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड, तो इसको आपने दोस्तों जैसे मैंने इसको ओपन कर लिया अभी, तो आपको इसको बाय करना है। बाय कैसे करना है ये देखिए, ये सिंपल नीचे की तरफ लेफ़्ट साइड में बाय का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, इसके ऊपर हम कर देंगे क्लिक। यहाँ पे मैं क्वांटिटी डालूंगा, कितना क्वांटिटी हम लेना चाहते हैं। यहाँ पे हम क्वांटिटी के ऊपर क्लिक कर देंगे दोस्तों, हंड्रेड क्वांटिटी मैंने फिल कर दिया। ऑर्डर कॉम्प्लेक्सिटी में इधर सिंपल ही रखना है, इसमें अलग अलग ऑप्शन आते हैं और simple, C O, O C O, A M O, लेकिन आपको दोस्तों सिंपल ही रखना है। ये ऑर्डर टाइप में आता है दोस्तों, मार्केट प्राइस आता है, एक लिमिट आता है, stock market लिमिट आता है, और ये अपना स्टॉक स्टॉप लॉस लिमिट आता है, और ये S L market stop stop loss market आता है दोस्तों। तो आपको इसमें लिमिट ही रखना है। सपोज कीजिए कि अगर मैं यहाँ पे करूँगा ये लिमिट के ऊपर क्लिक करूँगा। देखिए जैसे कि ये मार्केट मैंने कर दिया है, तो मार्केट करने के बाद जो मार्केट रेट अभी चल रहा है जैसे थर्टी फाइव पॉइंट नाइन्टी, तो इसी रेट के ऊपर मेरा शेयर बाय हो जाएगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसका रेट कम आएगा, मुझे ये थर्टी फोर में बाय करना है, तो मैं यहाँ पे लिमिट कर दूँगा दोस्तों और यहाँ पे थर्टी फोर फील कर दूँगा। ये जैसे मेरे शेयर का प्राइस थर्टी फोर के ऊपर आ जाएगा तो मेरा ये स्टॉक बाय हो जाएगा दोस्तों। अभी यहाँ पे शो कर रहा है कि मुझे सौ क्वांटिटी परचेज़ करने के लिए थर्टी फोर प्राइस पे कितना पैसा लगेगा। तो यहाँ पे आ रहा है दोस्तों तीन हज़ार चार सौ। एस्टिमेट अमाउंट मुझे इतना डालना पड़ेगा यहाँ पे तीन हज़ार चार सौ मुझे चाहिए सौ क्वांटिटी इसका बाय करने के लिए। तो मैं इसको रिव्यू के ऊपर क्लिक कर दूँगा दोस्तों। एक बार चेक करना है, कंफर्म करना है ऑर्डर को। जैसे प्राइस हो गया थर्टी फोर का, क्वांटिटी हो गया हंड्रेड, ऑर्डर टाइप में लिमिट आ गया दोस्तों, पोजीशन में डिलीवरी आ गया, वैलिडिटी डे में आ गया। तो एक बार मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ये डिलीवरी आता है, इसमें ऑप्शन प्रोडक्ट में ऑप्शन दो आता है, एक होता है इंट्राडे, एक होता है डिलीवरी। दोस्तों इंट्राडे मतलब ये होता है कि आज आज ही शेयर को बाय करना है और आज ही सेल करना है। नौ पंद्रह के बाद आप शेयर को बाय कर सकते हैं और तीन बज के बीस मिनट तक आपको उसको सेल करना पड़ेगा जो आप उसको इंट्राडे में लोगे। इंट्राडे का शेयर अगर आपने नहीं बेचा तो जो भी प्राइस चल रहा होगा, चाहे आपने थर्टी फोर पे लिया है चाहे थर्टी फाइव पे लिया है, जो भी आपका रेट चल रहा है, जैसे प्लस चल रहा हो चाहे माइनस चल रहा हो, आपका शेयर दोस्तों अपने आप बाय हो जाएगा। अगर आपने बाय नहीं किया मार्केट क्लोज होने से पहले, तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, इंट्राडे आप शुरू शुरू में करना नहीं है। अगर आप मार्केट में नए हैं तो आपने intraday trading करनी नहीं है, आपने खाली डिलीवरी करना है। डिलीवरी बहुत ही सिंपल चीज़ है। डिलीवरी ये होता है कि आप चाहे आज शेयर को बेच सकते हैं, चाहे दस साल बाद, बीस साल बाद, कभी भी बेच सकते हैं, उसका कोई लिमिट नहीं डिलीवरी का। डिलीवरी बहुत ही बेटर ऑप्शन है। डिलीवरी में ये होता है कि आपने सपोज़ थर्टी फोर पे कोई शेयर बाय कर लिया है, उसका प्राइस अगर नीचे की तरफ चल रहा है, डाउन चल रहा है, तो आपने उसको बेचना नहीं, पड़े रहने देना है। जैसे ही मार्केट रेट अप चला जाएगा, उसका प्राइस अप चला जाएगा, आपने उसको बेच देना है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा ऑर्डर। मैं अभी आपको इसको दिखाऊंगा लगा के, ये उसको हो गया कंफर्म, पूरा मैंने कर दिया चेक। अभी बाय के ऊपर क्लिक कर दूंगा। ये देखिए यहाँ पे दोस्तों बता रहा है adapter is connect to exchange. दोस्तों अभी मार्केट बंद है, मार्केट अभी शुरू नहीं हुआ है, इसलिए हमारा जो ऑर्डर है अभी तक रिजेक्ट हो गया है। जब मार्केट टाइम चलेगा नौ पंद्रह से लेके तीन बीस, तीन तीस तक, तब तक ये हम ऑर्डर लगा सकते हैं। अभी मार्केट टाइम चालू नहीं हुआ है, इसलिए इसको ये रिजेक्ट हो गया है दोस्तों। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि शेयर को आपने सेल कैसे करना है। कोई भी शेयर होता है दोस्तों, जैसे अभी ये शेयर है, हमने इसको बाय कर लिया मान लो, अभी हम इसको सेल करना है तो मैं यहाँ सेल के ऊपर क्लिक कर दूंगा। यह सेम प्रोसेस है, जैसे बाय करते हैं वैसे सेल करते हैं, बस आपको बाय करने के लिए बाय के ऊपर क्लिक करना है, सेल करने के लिए सेल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे हम क्वांटिटी डाल देंगे, ये हंड्रेड क्वांटिटी हमने लिया था, अभी यहाँ पे हंड्रेड ही हमको बेचना है। हम चाहे इसमें आधा भी बेच सकते हैं, हंड्रेड की जगह हम इसमें फिफ्टी भी बेच सकते हैं दोस्तों, जितना मर्जी हम बेच सकते हैं। लेकिन चलिए हम हंड्रेड करके दिखाएंगे आपको। ये हंड्रेड कर दिया हमने इसमें। इसके बाद ये ऑर्डर जो हमने सिंपल में रखा था तो सिंपल में अभी रखना पड़ेगा। ऑर्डर टाइप लिमिट में है दोस्तों, तो इसको लिमिट ही रखना है। जैसे अभी सपोज़ कीजिए मैंने इसको लिया था, इस शेयर को मान लो मैंने लिया था आ, अपना थर्टी फोर पे लिया था या सिक्स फोर्टी पे लिया था मान लीजिए। अभी इसका प्राइस चल रहा है, मैं सोचता हूँ कि इसको अप प्राइस में मैंने बेचना है, मैं इसमें कमीशन अर्न कर सकूँ, क्योंकि दोस्तों कोई भी आता है मार्केट में तो अर्निंग करने के लिए आता है, मनी अर्निंग के लिए आता है। तो मैं इसमें चाहता हूँ कि इसका जो प्राइस अभी चल रहा है सिक्स फोर्टी फाइव, तो मैं चाहूँगा कि इसको मैं मान लो सिक्स फिफ्टी को बेचना चाहता हूँ, तो मैं इसको करूँगा सिक्स फिफ्टी, सिक्स फिफ्टी कर दूँगा और ये डिलीवरी रखना है दोस्तों, और इसको मैं रिव्यू कर दूँगा। तो ये जैसे हम सेल के ऊपर क्लिक कर देंगे दोस्तों, ये सेल हो जाएगा। अभी सपोज़ कीजिए कि आपको कोई शेयर बाय करना है, जैसे ये होगा भेल का होगा दोस्तों, ये शेयर बाय करना है, इसको आपने देखना है यहाँ पे कि इसका प्राइस कितना चल रहा है, इसका प्राइस कितना चल रहा है इसको देखना है आपने। अभी इसका मार्केट प्राइस चल रहा है दोस्तों पैंतीस पॉइंट नब्बे। तो मान लीजिए आपको आपके पास फाइव थाउजेंड रुपीज़ है, तो आप कितना शेयर यहाँ पे ले सकते हैं। तो सिंपल सा ये करना है दोस्तों, यहाँ पे आप कैलकुलेटर ओपन कर लेना है। कैलकुलेटर ओपन करने के बाद यहाँ पे टाइप करेंगे फाइव थाउजेंड भागीला पैंतीस पॉइंट नब्बे बराबर एक सौ उनचालीस, वन थर्टी नाइन क्वान्टिटी आप इसका दोस्तों बाय कर सकते हैं फाइव थाउजेंड में। इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों आपके इसके बारे में एक सिंपल सा जानकारी दूंगा। यहाँ पे ओवरव्यू में क्लिक करेंगे दोस्तों, ये आता है ओवरव्यू। यहाँ पे लेफ्ट साइड में ओवरव्यू दिखा रहा है ऊपर की तरफ। ओवरव्यू में हम देख सकते हैं कि इसका आज का ओपन प्राइस कितना है। आज इसको ओपन हुआ है दोस्तों थर्टी फाइव पॉइंट फोर्टी पे। आ, इसका आज लो गया है, ये देखिए नीचे की तरफ लो है, ये लो गया है थर्टी फाइव पॉइंट फोर्टी।
नहीं सॉरी, ओपन आज हुआ था ये पैंतीस पॉइंट चालीस पे, कल क्लोज हुआ था पैंतीस पॉइंट चालीस पे ही, आज लो गया था यहाँ पे पैंतीस पॉइंट पंद्रह। Today's low and today's high लिखा है यहाँ पे देखिए, लेफ्ट की तरफ लिखा है पैंतीस पॉइंट पंद्रह जो लो गया था आज, और यहाँ पे हाई गया था दोस्तों थर्टी सिक्स पॉइंट फिफ्टी, छत्तीस पॉइंट पचास आज हाई गया था। उसके नीचे आइए, यहाँ पे लिखा है fifty two week low and fifty two week view sorry fifty two week high and fifty two week low. तो यहाँ पे एक साल के अंदर ये गया है अठारह पॉइंट चालीस तक लो गया है और ये हाई गया है forty seven point seven seventy five तक। और ये दोस्तों अपर सर्किट होता है, मतलब आज ये यहाँ तक जा सकता है, और इसके नीचे लोअर सर्किट है, मतलब यहाँ तक ये इतना नीचे जा सकता है। आ, बहुत ही कम टाइम में ऐसा होता है दोस्तों, बहुत ही कम समय ऐसा होता है कि ये अपर सर्किट को क्रॉस कर पाता है, नहीं तो 98% ऐसा नहीं होता है। ये सिंपल चीज़ है, इन्होंने एक टारगेट दिया रहता है कि यहाँ से शेयर ऊपर जा सकता है और यहाँ से नीचे जाएगा तो इतना नीचे जा सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे चार्ट। ये देखिए दोस्तों, ये होता है चार्ट। इसमें हमारा शेयर आज कितना मूवमेंट किया है, कितना ऊपर गया, कितना नीचे गया, इसके अंदर शो करता है। इसके अंदर हम देखिए एक मिनट से लेके थर्टी मिनट तक यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद एक आवर से लेके फोर आवर तक का चार्ट हम देख सकते हैं। इसके बाद है वन डे से लेके वन मंथ का देख सकते हैं। और नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों हम one day, five day, one month, six month, one year, five year और ये ऑल। यहाँ से शेयर ओपन हुआ है, जिस आ, साल इसका ओपनिंग हुआ है, जिस साल ये लिस्टिंग हुआ है मार्केट में, वहाँ तक का हम इसमें इसका चार्ट देख सकते हैं। तो इसके बाद ये ऑप्शन चेन आता है दोस्तों, ऑप्शन चेन है, इसमें ऑर्डर्स वगैरह है, पोर्टफोलियो है, ये सब चीज़ इसमें दी है। अभी आपको जानकारी कैसा लगा मुझे comment करके बताइए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.